स्टुडेंट्स तिस इस वर माथ्स पीडियट चेप्टर नंबर वन हमने स्टार्ट किया वही कॉंडिन्यू हम करेंगे चेप्टर का नेम है नंबर अप्टू फाइव डिजिट्स exercise 1D का हमने question number 5 और 6 करना है first of all में आपको कुछ introduction देना चाहूंगी greatest और smallest digit formation के बारे में हमें क्या करना question number 5 में form the greatest number using the following digit हमें digit given है हमें greatest number बनाना है greatest number वो number होता है जिसमें हम numbers को greatest to smallest form में लिखता है मतलब descending order क्या है अगर आप जहां से देखो descending order है greatest smallest smallest and mean सबसे small ठीक है greatest to smallest greatest number का मतलब होता है descending order क्या होता है descending order greatest to smallest form the greatest number using the following digit यह आपको डिजिट दे रखिए है हमें क्या बनाना उसका greatest number greatest number वो number होता है जिसमें सबसे पहले सबसे बड़ी डिजिट आते है सबसे बड़ी डिजिट क्या है 9 इसके बीच में कोमा हट जाएगा 9 को भूल जाओ अब बचे में में से remaining में remaining में में से remaining digit में से सबसे बड़ी डिजिट क्या है 6 6 को भूल जाओ क्रॉस लगा दो इसके पर ताक कि आपको याद रहे आपने यह यूज कर लिया इन दोनों remaining digit में से greatest digit क्या है 3 and में 2 अगर आप ध्यान से देखो गे तो एक है descending order same as it is 6 4 0 1 greatest number में सबसे पहले 6 फिर 4 फिर 1 और फिर and में 0 ये तो था हमारा greatest number ठीक है descending order now question number 6 is form the smallest number using the following digit हमें क्या बनाना है smallest number अब आप देखे smallest number क्या होता है ascending order ascending order क्या होता है smallest to greatest क्या होता ascending order ये है मारा ascending order smallest to greatest 9 3 8 2 क्या है 9 3 8 2 इसमें smallest number बनाना है smallest में सबसे पहले क्या आएगा सबसे छोटा इस पे cross लगा दो फिर बचे में से सबसे छोटा कुन सा है 3 इस पे cross लगा दो इन दोनों में से सबसे छोटा क्या है 8 and में क्या आएगा 9 ठीक है next देखे 4 6 5 1 इसमें smallest number सबसे छोटा 1 cross लगा दो फिर 4 प्रोस लगा दो 4 पर फिर 5 प्रोस लगा दो 5 पर फिर and में 6 ठीक है यह 6 का A पार्ट B पार्ट अब हम करते हैं C D E F पार्ट C पार्ट is most important पार्ट ध्यान से समझों smallest number बनाना अब आपका जीरो को पहले ले दो अगर मैं जीरो को लिख दू फिर 2 फिर 3 फिर 7 आपका according तो यह बनाना smallest number but it is wrong why it is wrong क्यों है यह wrong देखो 0 आग गया मतलब 0 की तो कोई value नहीं है तो देखा जाए तो कितनी digit हो गई 3 digit लेकिन मेरेको तो 4 digit number बनाना था अगर मैं 2037 लिख दू तो इसकी value न क्या बन जाएगा यह 20 बन जाएगा न तो यह 4 digit count होगी लेकिन अगर मैं इसको देखो तो यह कितनी digit count होगी 3 digit तो जब भी smallest number आए और 0 आए तो 0 को कभी भी सबसे पहले नहीं लिखते 0 को एगवर भूल जाओ इन बच्चे वे में से सबसे छोटा number क्या है 2 उसके बाद लिखो 0 फिर क्या आएगा 3 फिर आएगा 7 दुबारा से करते हैं आपके according क्या है 0237 but it is wrong क्यों रोंग है यह 3 number consider हो रहे हैं हमें 4 digit बनाना है क्योंकि 4 number गीवन है अग consider होगा ना तो हम क्या करेंगे 0 के एक बार भूल जाएंगे जो बच्चे में उनमें सबसे छोटा क्या 2 उसके बाद लगा दो 0 फिर 3 फिर 7 यह 237 यह 2037 डिफ्रेंस है ना 237 काउंट हो है यह 2037 काउंट हो है यह 0 काउंट हुई है ठीक है तो इसलिए जब भी smallest digit बनाते हो 0 बात इसको कभी पैले नहीं लिखना 8465 का smallest number सबसे छोटा क्या है 4 फिर 5 फिर बच्चे मेंसे क्या है 6 और फिर 8 smallest number 1 1 के बाद क्या है 1 को छोडो in में से क्या smallest number 3 इसको छोडो in में से smallest number 5 इसको छोडो smallest number 7 smallest number 2 smallest number 3 smallest number 4 फिर 7 जब हम smallest number बनाते हैं वह एक तरह से ascending order होता है और greatest number होता है descending order यह two questions आपको carefully अपनी notebook में करने हैं कोई भी doubt लगता है query है तो आप मुझसे clear कर लेना thank you have a nice day